नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NDTV Rajasthan पर और मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। Rajasthan में दो चरणों में लोकसभा के चुनाव हो चुके हैं और इन दोनों चरणों में प्रदेश में बुजुर्ग वोटर्स वोटिंग के मामले में युवाओं पर भारी पड़े हैं। लोकसभा चुनाव के दौरान इस बार बुजुर्ग मतदाता युवा मतदाताओं से ज्यादा जागरूक नजर आए और ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि उन्होंने ज्यादा बढ़ चढ़ करके वोटिंग की, उन्होंने युवाओं से ज्यादा मतदान किया है और दोनों चरण के मतदान के बाद चुनाव आयोग की ओर से जारी आंकड़ों में साफ नजर आ रहा है कि 18 से लेकर के 19 साल तक के युवा मतदाता उस जोश के साथ मतदान करने के लिए नहीं आए जिस तरह पिचासी साल और उससे ज्यादा उम्र के बुजुर्ग मतदाताओं ने अपना फर्ज निभाया है। इन बुजुर्गों ने Rajasthan में युवाओं से सात फीसदी ज्यादा मतदान किया है। Rajasthan में दोनों चरण में 25 लोकसभा सीटों पर पिचासी साल और उससे ज्यादा आयु वर्ग के मतदाताओं ने कुल सड़सठ दशमलव शून्य सात प्रतिशत मतदान किया है। एक बड़ी अच्छी खासी यहां पर परसेंटेज बुजुर्ग वोटर्स की सामने आई है। इस आयु वर्ग में पांच दशमलव सात एक लाख मतदाता पंजीकृत थे। इनमें से तीन लाख तिरासी हजार बुजुर्ग मतदाताओं ने मतदान किया। इनमें होम वोटिंग करने वाले पचपन हजार बुजुर्ग मतदाता भी शामिल हैं। वहीं विधानसभा चुनाव में एक अच्छा जोश दिखाने वाले युवा मतदाता लोकसभा चुनाव में उदासीन नजर आए। इसके पीछे के कारण क्या है वो भी जानेंगे, समझेंगे। लेकिन इस बार विधानसभा चुनाव में युवा मतदाताओं ने रिकॉर्ड मतदान किया था, लेकिन लोकसभा चुनाव में नजारा कुछ बदला हुआ सा नजर आया। दोनों चरणों में कुल मिलाकर 18 से 19 आयु वर्ग के 60 फीसदी युवा नव मतदाताओं ने मतदान किया है। विधानसभा चुनाव के मुकाबले लोकसभा चुनाव में युवा मतदाता बूथ तक कम पहुंचे और यह बात सिर्फ युवाओं बुजुर्गों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि महिलाओं ने Rajasthan की 25 लोकसभा सीटों पर 60 फीसदी से ज्यादा मतदान किया है। आठ लोकसभा क्षेत्रों जिनमें चुरू, झुंझुनू, सीकर, पाली, जालौर, उदयपुर, बांसवाड़ा और राजसमंद जैसी सीटें आती हैं, यहां पर महिलाओं ने पुरुषों के मुकाबले ज्यादा मतदान किया है और यह कई तरीके के संकेत दे रहा है। अब इसका संकेत क्या है ये जानने की, समझने की कोशिश करेंगे। आप हमारे साथ एक खास पैनल कार्यक्रम में जुड़ रहा है, हम उनसे आपको मिलवाएं, लेकिन उससे पहले जरा आपको बता दें कि बीजेपी का जो आधार है, क्योंकि फर्स्ट फेज की जब वोटिंग होती है उसके बाद ये कहा जाता है कि परसेंटेज बड़ा कम रहा, हालांकि उसके बाद पॉलिटिकल पार्टियां बड़ी एक्टिव होती हैं, सभी ने अपने कैडर वोट को एक्टिव किया, सभी ने एक्टिवेट करने के बाद आप अपने वोटर्स तक अपनी बात पहुंचाई। एक तरफ बीजेपी की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने कार्यकर्ताओं तक एक मैसेज पहुंचाया, आप और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता भी अपने कार्यकर्ताओं, अपने जो वोटर्स हैं उनको साधने के लिए बार-बार ज्यादा से ज्यादा वोट करने की अपील करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन कितना मैसेज वो पहुंच पाया और असल मायने में जो कहा जाता है बीजेपी का कोर वोटर, क्या वो इस चुनाव के अंदर दोनों फेज के अंदर, खास करके दूसरे चरण के अंदर, क्या वो पूरी तरीके से अपनी भूमिका निभाते हुए नजर आते हैं, क्या वो एक्टिव नजर आते हैं? इन तमाम चीजों को जरा समझने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी से प्रवक्ता डॉक्टर अपूर्वा सिंह कार्यक्रम में जुड़ चुकी हैं और साथ ही हमारे साथ कांग्रेस पार्टी से प्रवक्ता पुनीत जांगू जी कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। दोनों का ही बहुत स्वागत है। मैं जरा शुरुआत अपूर्वा जी आपसे ही कर रहा हूं। ढलती उम्र में बुजुर्गों ने अपना दम दिखा दिया है और ये बता दिया है कि वो किसी से भी पीछे नहीं है। कई सीटों पर जो ट्रेंड सामने आया है वो ये बताता है कि युवाओं से ज्यादा बुजुर्गों ने वोट किया है। दूसरी तरफ महिलाओं ने भी इस बार बड़ा अच्छा खासा वोट किया है। अब उसके सियासी मायने कई निकाले जा रहे हैं। बहुत सारे पॉलिटिकल पंडित, इससे पहले भी बीजेपी नेताओं से जब बात हुई तो आ, कुछ बीजेपी नेता कह रहे हैं कि अगर महिलाएं ज्यादा अपने घरों से बाहर निकलकर वोट कर रही हैं तो बीजेपी के पक्ष में है। आपका आकलन क्या कहता है, आप इसको किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने पिछले दस वर्षों के अंदर महिलाओं के लिए जो अभूतपूर्व कार्य किए, उसे महिलाओं का रुझान जो है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ बढ़ा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की आप किसी भी पॉलिसी को उठा करके देखिए, वो वुमेन सेंट्रिक पॉलिसी होती है। महिलाओं को किस तरीके से सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से प्रत्येक पैमाने के ऊपर किस तरीके से सशक्त करना है, इसी के ऊपर भारतीय जनता पार्टी फोकस करती है। तो महिलाओं का जो रुझान इस बार बढ़ा हुआ दिख रहा है, उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि महिलाओं ने सोचा कि एटलीस्ट हिंदुस्तान के आजाद होने के पैंसठ वर्षों बाद में कोई ऐसी सरकार तो आई जिसने आकर के महिलाओं के उत्थान के बारे में और महिलाओं को केंद्र बिंदु रख करके कुछ सोचा।
हम्म
तो मुझे लगता है ये जो महिलाओं का जो आप कह रहे हैं कि मतदान प्रतिशत बढ़ा है, उसका ये सीधा सा कारण है कि महिलाएं निकल कर आई और उन्होंने आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को अपना आशीर्वाद प्रदान किया। जहां तक बात रही बुजुर्गों की, तो वो भी आप देखिए कि उन्होंने, उनके पास तो उन्होंने वो, वो पीढ़ी है जिसने पैंसठ साल का हिंदुस्तान देखा है, जिसने देखा है कि किस प्रकार कांग्रेस की सरकार जो है वो भ्रष्टाचार में लिप्त रहती थी, किस प्रकार लोकतंत्र के मंदिर के अंदर अगर डिस्कशन होता था तो सबसे ज्यादा घोटालों का और भ्रष्टाचारों का हुआ करता था।
हम्म
चाहे आप कोल स्कैम उठाइए, टू जी उठाइए, थ्री जी उठाइए, ऑगस्टा वेस्टलैंड उठाइए, कोई भी घोटाले को आप उठा करके देखिए तो उन बुजुर्गों ने उन घोटालों का समय भी देखा है, तो इसीलिए उनका भी जो है रुझान काफी भारतीय जनता पार्टी की तरफ आया है।
नहीं ठीक है, आप आप ये ये बहुत सारे आरोप हो गए, लेकिन लेकिन अपूर्वा जी एक चीज बताइए, Voting परसेंटेज अगर कम होता है तो एक ट्रेंड है 2014 का, 2019 का, अपूर्वा जी वो ट्रेंड ये कहता है कि अगर कम वोटिंग हो रही है तो उसके पीछे ये एक कारण है या एक एक नैरेटिव सेट हो जाता है कि भाई बीजेपी वहां पर जो है वो कमजोर है, कांग्रेस थोड़ी सी मजबूत दिखाई दे रही है। लेकिन अगर बम्पर वोटिंग होती है बम्पर वोटिंग होती है तो उससे बीजेपी को फायदा होता है।
नहीं नहीं, देखिए इस बार
लेकिन इस बार अभी जो फर्स्ट और सेकंड फेज के जो वोटिंग हुई है उसमें वोटिंग परसेंटेज उतना अच्छा नहीं रहा है।
देखिए
उसमें राजस्थान भी एक राज्य है जहां पर वोटिंग उतनी अच्छी नहीं रही है, तो क्या इसको माने फिर?
शुभेंदु का कारण ये है, जहां तक मैं समझती हूँ और जो है, जो मैंने जनता के बीच में मैं गई हूँ प्रवास पे और जो मैंने कारण समझा है वो ये है कि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने और कांग्रेस का जो ट्रेडिशनल वोटर था वो इस बार घर से बाहर निकला ही नहीं वोट देने के लिए।
हाँ। हम्म नहीं, ये आप कैसे कह सकते हैं अपूर्वा जी?
उन्हें पता था कि सरकार भारतीय जनता पार्टी की आएगी।
कांग्रेस पार्टी के नेता भी कह देंगे कि हमारा वोटर तो बड़ा एक्टिव था, बीजेपी के नेता नहीं निकले, कार्यकर्ता नहीं निकले।
नहीं नहीं, देखिए, अगर आप रुझान देखेंगे, अगर आप उन बूथों को देखेंगे जिन बूथ के ऊपर कांग्रेस हमेशा बढ़त पाती थी, उन बूथों के ऊपर इस बार उतना मतदान हुआ ही नहीं है।
हाँ।
आप उस परसेंटेज को उठा के देखिए, जिस कांग्रेस के बूथ के ऊपर रात को सात बजे तक लाइन रहती थी, लोग छह बजे तक उस मतदान केंद्र के अंदर चले जाया करते थे, वहां पांच बजे तो चार बजे तो सन्नाटे दौड़ रहे थे और पौने छह बजे तो वहां पे लॉक लगाने की तैयारियां हो रही थी।
हम्म।
हमने तो ग्राउंड पे देखा है ना साहब, इसलिए हम आपको बता सकते हैं।
हम्म।
तो जहां पर भी पैंतीस चालीस प्रतिशत पचास प्रतिशत भी मतदान है,
नहीं, ग्राउंड पर हमने भी देखा अपूर्वा जी, अभी भी कई ऐसी सीटें हैं, बड़े कद्दावर नेता वसुंधरा राजे झालरापाटन आप सीट देख लीजिए, वहां पर कितनी कम वोटिंग हुई है, है ना। ये ऐसे कई ऐसे नेता हैं। आप डिप्टी सीएम दिया कुमारी की सीट देख लीजिए, उनका विधानसभा क्षेत्र देख लीजिए।
का कारण ये है कि जितनी भी वोटिंग हुई है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हुई है, कांग्रेस कहीं टक्कर में थी ही नहीं शुभेंदु जी, कांग्रेस कहीं टक्कर में थी ही नहीं, इसलिए कांग्रेस का कार्यकर्ता और वोटर बाहर निकला ही नहीं घर से।
ऐसा बीजेपी के अंदर नहीं है, कांग्रेस में भी ऐसा ही है, मैं ये नहीं कह रहा। हाँ अच्छा ठीक है, मैं मैं जरा पुनीत जी को जोड़ लेता हूं। पुनीत जांगू जी, बीजेपी की प्रवक्ता का यह दावा है कि कांग्रेस पार्टी का वोटर ही नहीं निकला बाहर, वो सोता रह गया।
जी, ये दावा कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि जो ट्रेंड चल रहा था, एक हमेशा ये रहता है कि जागरूकता बढ़ती है।
हम्म।
जब 2019 से 2024 में ये कम क्यों हुई? क्योंकि कहीं ना कहीं इसकी वजह ये भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार है। आप राज्य विधानसभा के चुनाव में ये कमी नहीं पाएंगे, लेकिन इस लोकसभा चुनाव में कमी आने का बड़ा कारण ये है कि लोगों का लोकतंत्र से धीरे धीरे विश्वास उठता जा रहा है इन लोगों की वजह से। क्यों? क्योंकि एक तरह के राजनीतिक ये साम्राज्यवाद की नीति जो लेकर चल रहे हैं लोग, सरकार एक्स की बनाते हैं, ये वहां पर एमएलए एमएलए एमपीज को डरा के या उनको जेल का डर दिखा के और उनकी सरकारें बदल देते हैं।
हम्म।
आप कैसे, आप मुझे बताइए, जब जनता किसी एक पार्टी को वोट करके जिता रही है और ये ऊपर दिल्ली से ऐसा दबाव बनाकर उस पार्टी का शासन बदल के अपने अपना शासन ले आते हैं, तो लोगों का लोकतंत्र में विश्वास कैसे टिकेगा? तो एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो फादर ऑफ हिपोक्रेसी है, उन्होंने मदर ऑफ डेमोक्रेसी की इमेज इतनी खराब कर दी है कि आम जनमानस में डर है कि मैं वोट चाहे कैसे दे दूं, कल कोई अपनी सरकार बना लेंगे। तो एक आधा रीजन तो ये रहता है। फिर मोदी जी ने जो पिछले कुछ समय में जिस तरीके का अपना चरित्र प्रदर्शन किया है, आप उनके देखिएगा, बात बात पे झूठ।
मैं इसमें मैं मैं पुनीत जी माफी के साथ रोक रहा हूं, लेकिन एक सवाल मैं इसी में जोड़ लेता हूं कि ऑप्शन कांग्रेस पार्टी को नहीं माना, यानी कि एक मिनट, एक मिनट अपूर्वा जी, एक मिनट, मैं मैं पुनीत पुनीत जी से एक सवाल है।
शुभेंदु जी, मेरे को एक ऑब्जेक्शन है। Shubhendu ji, I have an objection on this point. Honorable Prime Minister is the Prime Minister of our country.
पुनीत जी सवाल ये कि एक मिनट अपूर्वा Ji,
He is not Prime Minister of any party. So he cannot say anything about his character. चरित्र क्या होता है? चरित्र आप अपने कांग्रेस के नेताओं को उठा करके देखिए।
अभी तो मैंने कहना शुरू ही नहीं किया था, अभी मैं कहने वाला था, आप रुक जाइए।
जिस व्यक्ति ने अपने शरीर का कण कण और अपने जीवन का क्षण क्षण इस देश की सेवा
अरे आप रुक जाइए, आप महिमा
नहीं नहीं इसमें
के लिए समर्पित
मंडन
इसमें देखिए पुनीत
किया है, आप उसके
छोड़ दीजिए। झूठ बोलना
जी, पुनीत जी जो
चरित्र के ऊपर प्रश्न उठाने वाले झूठे कौन है?
चरित्र का एक भाग होता है और वो उसके चरित्र का
कांग्रेस अपने नेताओं का
पर्सनल किसी के
नेगेटिव पार्ट होता है।
चाल चरित्र, प्रधानमंत्री तो होते हैं, देश के प्रधानमंत्री, दल के नहीं।
ऊपर टिप्पणी किसी के ऊपर नहीं, प्लीज, हाँ अपनी बात रखिए, अपनी बात रखिए। और मेरा सवाल सर ये था कि ऑप्शन के तौर पर क्या कांग्रेस पार्टी को लिया, और अगर लिया होता तो आपको नहीं लगता कि बंपर वोटिंग होती?
वरना मैं डिबेट में आपको बोलने नहीं दूंगी।
अब देखिए आप बांसवाड़ा और बाड़मेर की सीट देखिए, वहां पर खूब बंपर वोटिंग हुई है। अब ये कहा जा रहा है कि वहां पर रविंद्र भाटी वाला फैक्टर काम करा या कितना किया वो तो खैर परिणाम ही बताएंगे, लेकिन वहां पर जनता जो है वो नेताओं के साथ और उस पूरे इलेक्शन के अंदर नजर आती हुई जुड़ी हुई।
तो कांग्रेस पार्टी ऑप्शन क्यों नहीं बन पाई?
केवल
हाँ।
कांग्रेस पार्टी ऑप्शन थी जब भी इतनी वोटिंग हो पाई है, क्योंकि ये लोग इन लोग इनका जो कोर ग्रुप वोटर है वो बहुत बुरी तरीके से निराश है।
हम्म।
आप यकीन, ये तो बूथ की बात करी तो बूथ का एनालिसिस हमने भी किया है और हमारे बूथ जो हैं वो मजबूत रहे हैं। आप चार जून को इस इसका परिणाम भी देख लेंगे। परसेंटेज ऑफ वोट जो कांग्रेस पार्टी हासिल करेगी, परसेंटेज ऑफ वोट जो बीजेपी हासिल करेगी, उसका अंतर जो होगा वो भी इस चीज को स्पष्ट कर देगा। आज तो ये हम बात करेंगे तो हाइपोथेटिकल हो जाएगा, लेकिन जो वास्तविक परिणाम इस चीज को साबित करेगा कि हुआ क्या है।
हम्म।
तो मैं ये कह रहा हूं कि हमारे वोटर जो है वो घर से निकला है, उसमें इस बार ऊर्जा थी, वो चाहता था कि इस सरकार को बदला जाए। आम आदमी जनता वो भी चाहती थी, लेकिन कुछ ऐसा एक वोटर ग्रुप था जो करीबन पिछले बार के मुकाबले ज्यादा था। दो करोड़ से ऊपर लोग ऐसे थे जिनका शायद ये व्यवस्था उनको पसंद नहीं आई, इसलिए वोट देने नहीं आया।
हम्म। नहीं तो अगर व्यवस्था पसंद नहीं आ रही थी, सरकार के खिलाफ अगर वो थे, उनको सरकार पसंद नहीं आ रही थी, वो घर से बाहर निकलते, सरकार बदलने के लिए वोट करते वो, और एक बंपर वोटिंग होती।
मैं आपसे यही निवेदन कर रहा हूं, जब व्यक्ति निराश होता है तो उसमें वो ऊर्जा नहीं रहती है।
हाँ।
आपको मैंने यही कहा कि व्यक्ति इस वक्त लोकतंत्र की इनकी व्यवस्था से निराश है और वो पूरी तरीके से परेशान हुए, सोच के चल रहा है कि हम किसी को भी वोट दें, वोट इनको लगता है।
हम्म। नहीं, अब ये तो ये अलग विषय हो गया सर, ये तो
आपको मैंने यही कहा कि राजनीतिक राजनीतिक साम्राज्यवाद की जो बात मैं कह रहा हूं कि आप उनका ये डर बैठ चुका है कि ये कुछ भी करके सरकार तो ये बना लेंगे, तो इस वजह से वोट देने नहीं निकलते हैं।
हाँ। नहीं, ये, ये तो ये अब ऐसी स्टेटमेंट थोड़ा सा ना जो वोटर्स हैं उनको और थोड़ा उनका जो मोटिवेशन है ना उसको थोड़ा सा और डाउन कर देते हैं। कम से कम ऐसे टिप्पणी हमें नहीं करनी चाहिए।
कर दिए
मतलब ये कम से कम हमें ये कहना चाहिए कि वोटर्स को आगे घर से बाहर निकल करके वोट तो करना चाहिए। अब आप कह रहे हैं कि वोट किसी को करो, वोट इन्हीं को जाएगा, बटन किसी को दबाओ वोट इनको जाएगा, ये ऐसा नहीं कहना चाहिए।
आप एक आप आप इस चीज को वास्तविकता में देखेंगे, लोगों के मन में अवधारणा
हाँ।
कांग्रेस की मानसिकता
बैठ चुकी है।
हम्म।
दर्शाता है।
नहीं, यानी कि आप चुनाव आयोग को लेकर के सवाल उठा रहे हैं, यानी कि
हमने तो हमेशा ही उठाया चुनाव आयोग के जो कार्यक्रम भी आप देख लीजिए,
ये हर इंस्टीट्यूशन को लेकर के सवाल उठाते हैं शुभेंदु जी,
हाँ।
चुनाव आयोग किस तरीके से प्रो, प्रोग्रामिंग करता है।
क्योंकि जब सत्ता में थी तो इन्होंने हर इंस्टीट्यूशन का दुरुपयोग किया।
नहीं, फिर तो फिर तो देखिए पुनीत जी, पुनीत जी, ये बड़े आसानी के साथ इसको समझना होगा कि अगर आप आप देखिए उत्तराखंड के अंदर क्या होता है, हिमाचल के अंदर क्या होता है, जहां आपकी सरकार बन जाए, पश्चिम बंगाल में अगर विपक्षी खेमे की सरकार बन जाती है तो कोई दिक्कत नहीं आती, हिमाचल में सरकार बन जाती है तो को, कोई दिक्कत नहीं आती है। इससे पहले Rajasthan में सरकार थी, छत्तीसगढ़ में सरकार थी, वहां सरकार बन गई तब कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अगर हार जाए तो फिर दिक्कत आती है।
मैंने
ये ये ठीक नहीं है, मुझे लगता है ये ठीक नहीं है। क्या इसमें इसमें हम ज़्यादा नहीं पढ़ते हैं, ये आपका अधिकार है, आप आरोप लगा सकते हैं, आप आप लगा रहे हैं।
आप शुभेंदु जी,
लेकिन पुनीत जी, अच्छा एक चीज़ और है, अपूर्वा जी ने कहा, अपूर्वा जी ने कहा कि महिलाएं इस बार ज़्यादा वोट करी, ये बीजेपी के कैडर के लोग थे, यानी कि जिस लाभार्थी वर्ग को फायदा पहुंचाया वो लोग सबसे ज्यादा वोट करते हुए नजर आए, महिलाओं ने वोट ज्यादा किया।
इनका वोटर निराश है, ये मैं आपको स्पष्ट
आपको क्या लगता है?
देखिए साहब, महिलाओं का प्रतिशत ज्यादा होने का केवल मात्र एक यही कारण नहीं है, महिलाएं भी परेशान हैं। उनके घर की रसोई जब वो देखती हैं, उसमें जब खर्चा ज्यादा होता है, पिछले कुछ समय में भले इन्होंने सिलेंडर सस्ता कर दिया हो, लेकिन सिलेंडर की कीमत 2014 से लेके 2023 तक जो रही है उससे वो परेशान ही रही हैं। जब ये लगता है कि उनके बच्चों का निवाला छीन लिया गया है, तो वो भी जागरूक है इस वक्त, वो भी चाहती है कि हम कम से कम इन चीजों से तो हमें, इन परेशानी से तो हमें दूर हो।
हम्म
तो वो इनकी वजह से नहीं, वो इनके विरोध में ज्यादा निकली है।
हम्म हम्म ठीक है, अपूर्वा जी जरा जवाब दीजिए। विरोध में थी वो महिलाएं, इसलिए ज्यादा घर घरों से बाहर निकली हैं।
देखिए, हिंदुस्तान की नारियों ने सदैव से एक ताना सुना कि तेरा घर कौन सा है। जब उसको पट्टा मिला, हिंदुस्तान की नारी ने आज तक अपने पतियों से एटीएम हाथ में देखा, जब उनको जनधन के अकाउंट मिले, जब उनको शौचालय मिले, जब उनको उज्ज्वला का कनेक्शन मिला, जब मुद्रा लोन के अंदर 69% लोन जो है वो महिलाओं को मिला, जब लख तीन करोड़ लखपति दीदी बनाने का विजन देखा गया और विजन देखने के साथ ही एक करोड़ लखपति दीदियां बन भी गई, जब ड्रोन दीदी बनाई गई कि वो एग्रीकल्चर से निकल करके अब अपने जीवन को सामाजिक क्षेत्र में लगाया करे, जब चौदह करोड़ जल, नल से जल की योजनाएं महिलाओं को मिली कि जिनके घर में नल लगा और वहीं से जल आने लगा और जिनका जो समय है वो अपने परिवार के लिए बचने लगा, जब लोकतंत्र का मंदिर पवित्र बना और उसके अंदर पहली बार अगर किसी का बिल बना, जैसे अगर आपको ध्यान हो कोई नया घर बनता है तो सबसे पहले बहन बेटियों की हथेलियों का छाप लगती है, वैसे ही पहला बिल की छाप लगी तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की महिलाओं के लिए। जब महिलाओं ने इतना सब कुछ देखा तो इन्होंने ये हिपोक्रेसी की बात कर रहे थे ना, इन्होंने भी इनके हिपोक्रेटिक चेहरों को देखा है कि ये किस तरीके की बात इन्होंने पैंसठ वर्षों तक करी और एक व्यक्ति ने आकर के केवल दस वर्षों में भारत के इतिहास को बदल डाला। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ये दस वर्षों की केवल विकास की सरकार नहीं है शुभेंदु जी, मैं आपको बता रही हूँ कि जब भी राजनीतिक इतिहास भारत का लिखा जाएगा तो नरेंद्र मोदी से पहले और नरेंद्र मोदी के बाद ये वाटरशेड मोमेंट है हमारे भारत के इतिहास का। और कांग्रेस की स्थिति ये हो गई है कि नरेंद्र मोदी और बीजेपी को कोसते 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 ये भारत के विकास को कोसने लगे, ये महिलाओं के उत्थान को कोसने लगे, ये युवाओं के सपनों को कोसने लगे। तो इनको सोचना चाहिए कि अल्टीमेटली कांग्रेस इतनी नेगेटिविटी में जा क्यों रही है।
हाँ पुनीत जी, हाँ
मैं बोल दूं? देखिए, भारत पहला ऐसा लोकतांत्रिक राष्ट्र रहा है जिसने पहले दिन, पहले दिन जिस दिन वो आजाद हुआ, लोकतंत्र की स्थापना हुई, पहले दिन महिलाओं को समान रूप से वोटिंग का अधिकार दिया। तो ये बात ही तो रहने दे, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर यूरोप, अमेरिका, इन सब में कई कई सौ सौ सालों तक महिलाओं को अधिकार नहीं थे वोट करने के। और भारत ने जब लोकतंत्र की स्थापना की तो सबसे पहले दिन बेटी को जो हथेली पे हम देते हैं वो हमने पहले दिन ही दे दिया था। पंडित नेहरू जी का विजन था और उससे लेके अब तक हमने बहुत प्रयास किए।
और उसके बाद आपने क्यों अपने गठबंधन की सरकार को बचाने के लिए उस बिल को फाड़ते रहे?
उसके बाद उस अब आपका जो बिल आप जिसकी बात कर रहे हैं महिला आरक्षण की, उस बिल की क्या आप आपने लागू कर दिया क्या उस बिल को, या अभी उसको आपने दो हजार उनतीस के बाद के लिए छोड़ा हुआ है?
आप भूल गए हामिद अंसारी जी की टेबल के ऊपर उस बिल को फाड़ के आप लोगों की गठबंधन की पार्टी ने किस तरीके से लोकतंत्र के मंदिर के अंदर उछाला था।
आप मुझे ये बता दीजिए, क्या आपका
आप शुभेंदु जी,
नहीं, अच्छा कोई एक बड़ा
महिला आरक्षण लागू हो गया
कांग्रेस भूलने के अधिकारी नहीं है।
कारण तो बताइए। अच्छा एक
तो कौन से राज्य में
अगर इन्होंने
अपूर्वा जी एक मिनट
हुआ मुझे आप बता दीजिए,
लोकसभा के
एक मिनट एक
कहां
अंदर उसको पारित
अपूर्, अपूर्वा जी एक मिनट
पर लागू हुआ मुझे आप बता दीजिए।
करवा दिया होता
जरा,
एक
तो मैंने बात मानी होती,
पुनीत जांगू जी एक, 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 एक
ये भी एक
मगर वो
बड़ा
भविष्य की गणना है।
बिल
कारण आप
दो हजार
नहीं हुआ।
बताइए कि
पैंतालीस अड़तालीस पता नहीं
सरकार
मोदी मोदी
कहाँ कहाँ की बातें
महिलाएं अपनी राजनीतिक
सरकार के खिलाफ
करते रहते हैं।
अधिकार के लिए और आज समान मतदान के अधिकार को लेकर के यहाँ पे बानगी गए।
अगर वोटर्स अपने घरों से बाहर निकले तो सबसे बड़ा मुद्दा ऐसा कौन सा था जो उनके खिलाफ ऐसा कोई वजह हो जिसकी वजह से वो अपने घरों से बाहर निकले हों, उन्होंने मोदी सरकार के खिलाफ वोट किया? क्योंकि बीजेपी के नेता बार बार ये कह रहे हैं, कह रहे हैं देखिए साहब हमने कोई बड़ा आंदोलन अभी हुआ नहीं था, राम मंदिर हमने अभी बना है, उसका एक सिंपैथी वोट वहां पर मिल रहा था, एक जो सेट किया था वहां पर ज़मीन वो दिखाई दे रही थी, 370 धारा को लेकर के सब पॉजिटिव चल रहा था। तो ऐसी कौन सी बड़ी वजह है कि मोदी सरकार के खिलाफ कोई जनता आकर के वोट करे? बल्कि वो तो ये कह रहे हैं कि गठबंधन सही नहीं किया कांग्रेस पार्टी ने, इस वजह से कांग्रेस पार्टी का वोटर घर से बाहर नहीं निकला।
देखिए, सबसे बड़ा मुद्दा जो था इस बार, वो सबसे पहला बड़ा मुद्दा रोजगार, उसके बाद महंगाई, ऐसे बेसिक मुद्दे थे जो घरों घरों को परेशान कर रहे थे, युवाओं को परेशान करते थे, कर रहे थे। आप देखिए, ये योजना लाए अग्निवीर की।
हम्म
अग्निवीर योजना के अंदर आप चार साल तक एक युवा को रोजगार देकर रिटायर करने वाले हैं। आप यकीन रखिएगा, जिन प्रदेशों में लोग फौज में जाने की इच्छा रखते हैं उनमें एक उनमें भी निराशा थी। आप देखिए कि एक बेटा तो अभी अग्निवीर बन के चार साल में रिटायर हो रहा है और उसके फादर जो सूबेदार है किसी रैंक पे है, वो बाद में रिटायर होंगे। ये कैसी परिस्थिति है? आप देखिए, हर तरीके से झूठ सबसे पहले अभी इन्होंने पहले पहले मंच पहले
अच्छा चलिए हमने मान लिया युवा अगर नाराज थे तो युवाओं ने तो वोट किया नहीं, बहुत कम प्रतिशत है। विधानसभा चुनाव में फिर भी एक बार को अच्छा था।
देखिए, युवा ने वोट किया है, आप परसेंटेज वाइज कह सकते हैं, लेकिन गिनती में बहुत अच्छा वोट किया है, क्योंकि आ, मेरे पास कुछ आंकड़े मैंने युवाओं के अलग नहीं निकाले, लेकिन करीबन करीबन मेरा ये मानना है कि जो बड़ी संख्या में, गिनती के अंदर बड़ी संख्या में युवाओं ने वोट किया है।
हाँ।
दूसरी चीज, ये जो जो झूठ बोलते रहे, जैसे अभी इन्होंने लेटेस्ट में मंगलसूत्र की बात कर दी थी, मंगलसूत्र कोई छोटी चीज होती है क्या? सुहाग होता है एक औरत का। इस तरीके से इन्होंने ये झूठ बोला कि महिलाओं का मंगलसूत्र कांग्रेस पार्टी छीन के ले जाएगी। आप ये देखिए, इससे इससे कोई पॉजिटिव मैसेज नहीं किया, नकारात्मक राजनीति तो इन्होंने की है और इसका भी असर रहा है कि महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है।
हम्म नहीं तो यही बड़ा कारण था ना कि ऐसे हवाई हवाई मुद्दे जो हैं वो चलते रहे, ज़मीनी स्तर पर जो जनता को चाहिए था शायद वो नहीं मिल पाया, शायद वो उन जो मुद्दे जनता चाहती थी उन मुद्दों से कनेक्ट नहीं कर पाए नेता, पॉलिटिकल पार्टी।
हमने कनेक्ट किया, इन्होंने कनेक्ट नहीं किया।
इसमें इसमें आपने किया या बीजेपी ने किया, मैं यही कह रहा हूं, तो क्यों वोटिंग नहीं बढ़ पाई, ये बड़ा सवाल है ना, यही तो बड़ा सवाल है। मैं इसमें अपूर्वा जी को जोड़ लेता हूं। क्या ऐसा लगा अपूर्वा जी इस पूरे चुनाव के दौरान कि हवाई जैसा मंगलसूत्र का जिक्र किया पुनीत जांगू जी ने, वो कह रहे हैं कि ऐसी राजनीति हो रही है, तो क्या ऐसे ही जो बयान चलते हैं तो जनता को नहीं लगेगा कि साहब इसमें ऊपर ऊपर की बातें चल रही हैं, हमारी जो परेशानियां हैं, जो हमारे मुद्दे हैं या जो हम चाहते हैं उसकी बात नहीं हो रही है?
देखिए पुनीत जी, कांग्रेस क्या शुभेंदु जी, पुनीत जी का ये कहना लाजमी है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस के पास में कभी भी कोई मुद्दा नहीं रहा, पैंसठ वर्षों में नहीं रहा, इन दस वर्षों में तो हमने कोई मुद्दा छोड़ा ही नहीं विकास का जो ये उठा सके। तो इनके लिए तो आप मंगलसूत्र और मंगलसूत्र के आसपास की राजनीति करना और इस उसकी बात करना बहुत स्वाभाविक है और इसी के आसपास ही अपने जो है वोटिंग्स को और वोटर्स को घुमाना चाहिए। मगर मैं एक बात पूछना चाहती हूँ, अभी इन्होंने जिक्र किया अलायंस के ऊपर, आप ही ने बात करी, इंडिया अलायंस का एक मेन घटक दल है सीपीआई, और ऐसा क्या हुआ कि कांग्रेस के राजकुमार जब वायनाड में चुनाव लड़ने गए तो सीपीआई के कैंडिडेट के साथ में उनकी टक्कर हुई और उसके बाद तो उनको ध्यान आया कि मुझे जाके वापस पुनः अमेठी से या रायबरेली से चुनाव लड़ लेना चाहिए। तो आप ये देखिए कि कांग्रेस का कहीं भी बेस नहीं है। इवन कांग्रेस ने इंडिया अलायंस के अंदर जितनी भी पार्टीज को अलायंस में लिया है वो अलायंस राजकुमार जी के लिए कुर्सी नहीं छोड़ पाई। तो इन लोगों के लिए तो कुर्सी की सत्ता की इतनी लोलुपता है कि इन लोगों से आप किसी भी विकास के लिए, राष्ट्रवाद के लिए, जन उत्थान के लिए, जन कल्याण के लिए आप इनसे कोई बात कर नहीं सकते। तो क्या करेंगे ये? मंगलसूत्र की राजनीति करेंगे कि मेरी मदर के मंगलसूत्र को ये हो गया था। साहब हमने क्या कहा, जनता ने जवाब दिया है, जनता ने पूछा है, कोई एक फोटो तो दिखा दो जिसमें सोनिया गांधी जी ने मंगलसूत्र पहन रखा हो। तो ये सवाल हमारे नहीं है, ये तो जनता के हैं। हम तो कद्र करना चाहते हैं रिश्तों की, हम तो कद्र करना चाहते हैं सुहाग की, हम कद्र करना चाहते हैं मंगलसूत्र की, और महिलाओं ने उसी का जवाब दिया है और उसी का बढ़ चढ़ के वोटिंग की है।
हम्म। पुनीत जी, पुनीत जी,
देखिए, बार बार ये मंगलसूत्र की जो बात कर रही है, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, आपको मैंने पहले भी ये कहा कि मंगलसूत्र की बात कांग्रेस पार्टी ने नहीं की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की कि कांग्रेस पार्टी के संविधान में ऐसा लिखा है, कोई इसमें मैनिफेस्टो में ऐसा लिखा है कि आपका मंगलसूत्र छीन लिया जाएगा।
हम्म। हम्म।
क्या कहीं हमारे मैनिफेस्टो में ऐसा लिखा था? आप मेरे नेता, हमारे जितने भी नेता हैं, इनके भाषण में आप सुनेंगे तो महंगाई, बेरोजगारी, इन विषयों पर बात होती है, विकास की बात होती है, युवाओं की बात होती है, उनकी राय की बात होती है।
नहीं तो बीजेपी के मैनिफेस्टो में कहाँ लिखा है कि संविधान बदल देंगे?
मुझे तो ये बताता है कि इनके इनके जो
अगर 400 सीट लेकर के
उसके पीछे तो जनता नहीं,
महाराज है,
आएंगे संविधान बदल देंगे, यही तो बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि नैरेटिव सेट किया जा रहा है।
अगर आप बात करते हैं क्या आप बात करते हैं कि आप रिजर्वेशन
इधर मैं ये नहीं कह रहा कि अकेले बीजेपी कर रही है,
तो मुझे मैं
बात करते हैं, आप
कांग्रेस भी ऐसा कर रही है।
मैं आपसे एक, मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता
हाँ हाँ
अल्पसंख्यक को देंगे, आप अल्पसंख्यक समुदाय को जो
हूँ। आप ये बार बार कहते हैं कि 400 सीटें हमें चाहिए,
हाँ
है वो आप
आपको 400 सीटें किस किस चीज के लिए चाहिए? आप ये कभी स्पष्ट नहीं कहते। आप कहते हैं हम बहुत बड़ी चीजें करेंगे, तो इससे एक अवधारणा
हम्म। नहीं, अमित शाह ने स्टेटमेंट दिया ना,
हमें चार
लोगों के मन में ये बैठ रही है।
अमित अमित शाह साहब ने स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा कि पहले भी हमारे पास मैंडेट था, ऐसा नहीं था, अगर हमें संविधान बदलने की बात थी तो हम पहले कर सकते थे, हमारे पास पूरा बहुमत था।
चाहिए, बहुत बड़े बड़े काम करने हैं हमें।
मैं आपको फिर यही कह रहा हूं साहब, संविधान जो है वो आप अभी संविधान में कोई भी संशोधन है वो पक्ष विपक्ष मिलकर कर सकता है, लेकिन अब ये उसमें एक आमूलचूल परिवर्तन चाहते हैं, इसीलिए बात कह रहे हैं कि चार सौ, ये अपने हिसाब से उसमें परिवर्तन करना चाहते हैं एक सहमति
हाँ। हम्म।
शुभेंदु जी आए ऑब्जेक्ट,
के बिना।
हाँ।
ये this is this is something I I
कोई और पार्ट, कोई और ये बात कहे भारतीय जनता पार्टी के लिए तो समझ में आता है, कांग्रेस को नहीं कहना चाहिए।
आप आपको मैं फिर कह रहा हूं, this is something what they are going to do.
ये सौ सीटें खा के दिल्ली घर चलेगा, संविधान नहीं चलेगा।
वो 400 मांग इसलिए रहे हैं कि वो अपने हिसाब से इसे बदल सके, इसलिए नहीं कि उनको कोई बड़े डिसीजन, कोई दूसरे डिसीजन लेने हैं।
इतने वर्षों के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में परिवर्तन हुआ था।
They just want to change this constitution as per their own own choices.
कब हुआ था? Indira Gandhi ji के जमाने में हुआ था या नहीं हुआ?
हम्म।
Emergency लगाई गई, इलेक्शंस को नकारा गया, सीबीआई, सुप्रीम कोर्ट सबको दरकिनार कर दिया गया।
आप आप 400 पार 400 पार के नारे का एक आधार यह भी रहेगा कि वन नेशन नो इलेक्शन, कोई चुनाव नहीं, सीधा एक लोक लोक लोकतंत्र सीधा सीधा सीधा
आप चाहे केशवानंद भारती केस को उठा के देखिए, चाहे आप मिनर्वा मिल्स के केस को उठा करके देखिए, पहली बार ऐसा हुआ है कि प्रियम्बल में परिवर्तन किया गया
अच्छा, एक चीज बताइए,
तानाशाही
मुल्क वोट
अच्छा एक
में परिवर्तित हो जाए।
के अंदर।
ठीक है अपूर्वा जी एक मिनट, पुनीत जांगू जी एक चीज बताइए, आपको लगा कि फर्स्ट फेज के अंदर जब Voting Percentage कम रहा उसके बाद कहीं जाकर के आपको लगा कि शायद अब माहौल बन सकता है, क्योंकि फर्स्ट फेज के अंदर वोटिंग बहुत कम रही थी?
देखिए, फर्स्ट फेज ने सभी पार्टियों को एक मैसेज दिया, हमें ये मैसेज दिया कि ये चुनाव बहुत अच्छा चल रहा है और हमारे कार्यकर्ता पहले भी मजबूत थे और उसके बाद और मजबूती से खड़े रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आगे हमने तो बैटन अब थर्ड फेज को दे दिया है। सेकंड फेज में हम खुद इन्वॉल्व थे, फर्स्ट फेज हमारे साथी थे।
हम्म।
फर्स्ट फेज वाला जो बैटन हमारे हाथ में आया उसी मजबूती से, उसी स्पीड के साथ हमने वो बैटन थर्ड फेज को दे दिया है।
हम्म।
ये फर्स्ट फेज ने पूरे देश में ऊपर से लेके इनको भी, इनके भी रीढ़ की हड्डी में ठंडी लहर दौड़ चुकी है। इनको मालूम है कि फर्स्ट फेज में क्या नुकसान इनको हुआ है, इसीलिए दौड़ रहे हैं और तेजी से झूठ बोल रहे हैं और तेजी से अभी एक्सप्लेन कर रहे हैं कि हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, बाबा साहब अंबेडकर खुद आ जाएंगे तो भी संविधान में संशोधन नहीं होगा। ये इनको कहना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि अब इनका एजेंडा पिट चुका है। पहले इनका एजेंडा जो था, जब ये चुनाव शुरू हुए थे तब ये दूसरा एजेंडा लेके चले थे, लेकिन फर्स्ट फेज के बाद आप देखिए इनकी आवाज में नरमी आ गई है, मंगलसूत्र की बातें आ गई है, मुसलमान हिंदू की बातें आ गई।
हम्म।
अगर इन्होंने विकास किया है तो विकास की बात करें, ये इस तरह का नेगेटिव एजेंडा क्यों सेट करते?
अच्छा, सेकंड फेज की वोटिंग के बाद, सेकंड फेज की जब वोटिंग हुई तो उसके बाद आपको कुछ लगा कि अब आ, थोड़ा सा पहले के मुकाबले, फर्स्ट फेज के मुकाबले सेकंड फेज में Voting Percentage थोड़ा सा बढ़ा है, तो उसमें लगा कि शायद कुछ चीज़ें जैसा आप समझ रहे हैं वैसा हो रही हैं?
ये मेरे से प्रश्न है
जी पुनीत जी।
जी। सेकंड फेज में हमारा वोटर तो और मुखर होकर बाहर आया, बहुत अच्छी स्थिति रहेगी, आप यकीन रखिए।
हाँ,
Rajasthan के अंदर अठारह सीटें ऐसी है जिसमें बहुत अच्छी लड़ाई है। परसेंटेज ऑफ वोट मैं नहीं जानता क्या रहेगा, लेकिन बहुत अच्छी लड़ाई है। मार्जिन बहुत कम रहेगा हमारे फेवर में या इनके फेवर में, मार्जिन बहुत कम रहेगा और ये स्पष्ट होगा चार जून को।
हम्म, यानी कि आप कह रहे हैं कि कड़ी टक्कर की लड़ाई है, मार्जिन बहुत कम रहेगा जीत हार का। मैं इसमें अब हाँ।
ये जो सोच के चल रहे थे ना, ये जो सोच के चल रहे थे कि हम तो एक ही नाम के सहारे आगे हो जाएंगे, अब वो जो इनका कैंडिडेट है वो भी बच रहा है, वो कोशिश कर रहा है कि खुद के नाम का भी सहारा ले ले।
हाँ। हम्म। हम्म, ठीक है अपूर्वा जी, इसमें इसमें एक चीज़ बताइए, फर्स्ट फेज के इलेक्शन के बाद आपको लगा कि कुछ चीज़ें बदल रही हैं, वहां से एक बूस्ट दिया गया, पॉलिटिकल पार्टियां एक्टिव हुई, उन्होंने अपने वोटर्स को साधने की कोशिश की, दोबारा से एक्टिवेट किया उनको, और उसके बाद दिखा भी, उसका असर भी दिखा। सेकंड फेज की जब वोटिंग होती है उसमें पहले के मुकाबले यानी कि फर्स्ट फेज के मुकाबले Voting Percentage थोड़ा सा बढ़ता है।
पुनीत जी देखिए, मतदान करना एक बहुत ही पवित्र कर्तव्य होता है प्रत्येक नागरिक का। तो जब पहली बार में, जैसे अभी पुनीत जी ने कहा, शुभेंदु जी सॉरी, कि जब पहली बार में हमने देखा कि मतदान कम हुआ तो ये हमारे, हमें लगा कि हम बहुत पॉजिटिव फेवर हमारे को मिल रहा है।
हम्म।
तो सोचिए कि कांग्रेस की कितनी संकीर्ण मानसिकता है कि अगर कोई नागरिक अपने पवित्र कर्तव्य का उपयोग नहीं कर रहा है तो इनको लगता है कि ये हमारे लिए पॉजिटिविटी का साइन है। तो मुझे सबसे बड़ा तो यही ऑब्जेक्शन है। मगर जब हमने ये देखा कि मतदान कम हो रहा है और लोग अपने इस पवित्र कर्तव्य को उठाने से या निभाने से चूक रहे हैं, तो हमारे प्रत्येक बड़े से बड़े नेता ने अपील करी, उन्होंने अपील करी कि आप किसी भी पार्टी को वोट दें मगर आप जाएं और मतदान करें। पांच वर्षों में ये जो सुनहरा अवसर है, ये कर्तव्य है निभाने का, एक ही दिन आता है और इसके अंदर बढ़ चढ़ के जो है वो पार्टिसिपेट करें।
हम्म।
और जहां तक बात रही पच्चीस कमलों की या सीटों की, तो कांग्रेस प्रवक्ता ने यहाँ पर मान ही लिया है कि मार्जिन भले ही कम रहे पर जीतेगी तो भारतीय जनता पार्टी। इन्होंने ये नहीं कहा कि हम जीत रहे हैं, इन्होंने कहा
मैंने ऐसा कब कहा?
हम्म।
मार्जिन कम। तो साहब जीत तो हम रहे हैं।
मैंने ऐसा कब कहा शुभेंदु जी, मैंने तो ऐसी बात कही नहीं। मैंने कहा चाहे ये जीते चाहे हम जीते, मार्जिन बहुत कम रहेगा।
भाई प्रवक्ता है वो अपने हिसाब से बात निकालेंगे ना।
वो, वो फिर वो अपने फेवर की बात निकाले।
और मोदी जी की विजय माला और गाथा जो गुथी जाएगी उसके अंदर जा करके वो पिरोई जाएगी।
दूसरी चीज, दूसरी चीज इन्होंने ये कहा, इन्होंने मुझे ये कहा कि मैंने ये कहा, मैं खुश हो गया कि लोकतंत्र वोट कम लोग डाल रहे हैं, जबकि पहले ही इनकी
और चार जून को और चार जून को पुनीत जी के घर हम लड्डू भिजवाएंगे कि खाइए पच्चीस से पच्चीस।
चलिए ठीक है, ठीक है, चार जून का हमें सभी को इंतज़ार करना चाहिए और तभी ये तय हो पाएगा कि असल में किसके सिर पर जीत का ताज है और फिलहाल इस बार फिर से किसको इंतज़ार करना पड़ेगा।
स्टेटमेंट थी कि हमारा वोटर बूथ पे पहुंच गया। इनका, इनका, इनका शुभेंदु जी का पहला स्टेटमेंट ये था।
आप बहुत शुक्रिया दोनों ही खास मेहमानों का कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। लेकिन Voting Percentage को लेकर के बड़ी चर्चा थी, कम Voting Percentage और इसमें खास वर्ग, क्योंकि इसमें महिलाएं बड़ी अच्छी खासी संख्या में अपने घरों से बाहर निकली, वोटिंग की, इसके मायने क्या थे, बुजुर्गों ने अच्छी खासी वोटिंग की, इसके मतलब क्या थे, ये हमने समझने की कोशिश की है।